Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. और आज हम आपके लिए लेकर आए हैं बहुत ही प्यारी सी बेबी फ्रॉक की कटिंग और stitching. तो देखिए फ्रेंड, ये फ्रॉक जो है हमने five to six years girls के लिए बनाकर रेडी की है। और फ्रेंड, इसमें हमने अम्ब्रेला स्लीव्स बनाई हैं जो कि आप देख सकते हैं। और फ्रेंड, हमने इस फ्रॉक को बॉक्सेस प्लेटों के साथ बनाकर रेडी किया है। और इसकी कटिंग और stitching फ्रेंड हम आपको बहुत ही आसान तरीके से समझाएंगे। फ्रेंड, ये बहुत ही प्यारी सी पार्टी वियर ड्रेस बनकर रेडी हुई है जिसे आप अपने बच्चों को कहीं भी छोटे मोटे फंक्शन में वियर करा सकते हैं। और फ्रेंड, आप इसका लुक देख ही सकते हैं कितना प्रिटी सा है। ये हमारे पास जो है कटवर्क वाला दुपट्टा था जिसको हमने नीचे की साइड कटवर्क लेते हुए और ऊपर की साइड का कटवर्क कट करने के बाद हमने इसकी डिज़ाइनिंग की है। और बहुत ही प्यारी सी डिज़ाइनिंग जो है हमने इस फ्रॉक में की है, जो हम आपको बहुत ही अच्छे तरीके से बताएंगे। तो देखिए फ्रेंड, हम आपको अब लेके चलते हैं कटिंग की ओर। तो फ्रेंड, ये हमारे पास दुपट्टा है और ये हमारे पास लाइनिंग फैब्रिक है जिसका हम यूज़ करेंगे। और फ्रेंड, ये हमारे पास कुछ कपड़ा है और ये हमारा दुपट्टा है जिसका हम यूज़ करेंगे। तो फ्रेंड देखिए, यहाँ पर ये हमारे पास ऑर्गेन्जा का दुपट्टा है और दुपट्टे आपको पता ही है दो या सवा दो मीटर के होते हैं। ये हमारे पास सवा दो मीटर का दुपट्टा है जिसकी आप लेंथ और विड्थ देख सकते हैं। और इस पर जो है ये कट वर्क वाला वर्क हुआ हुआ है। इसको हम एक साइड से कट करके अलग कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड, ये वाली साइड जो है हम इसको कट करके निकाल देंगे। तो देखिए, हमने यहाँ पर जो है कट करके इसको निकाल लिया है। फ्रेंड, अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लास्ट तक हमारे साथ बने रहिए। और अगर हमारी वीडियो ज़रा भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को subscribe करें। साथ ही बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि हमारी आने वाली लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो देखिए फ्रेंड, सबसे पहले हम यहाँ पर जो है अपने मेज़रमेंट के अकॉर्डिंग अपने इसको ले लेंगे। तो फ्रेंड, यहाँ पर जो है हमने थर्टी वन इंचज़ की हमें लेंथ रखनी है और थर्टी वन इंचज़ लेंथ रखने के लिए फ्रेंड यहाँ पर हम अपने दुपट्टे को कुछ इस तरीके से डबल फोल्ड में रखेंगे। और डबल फोल्ड में रखने के बाद हमने एक साइड से इसका कटवर्क जो है वो अलग कर लिया है और ये नीचे की साइड का कटवर्क जिसे हम बॉटम पार्ट में नीचे की साइड लेकर आएंगे। तो फ्रेंड देखिए, यहाँ पर सबसे पहले हम बाईस इंच पर मार्क करेंगे। तो फ्रेंड, यहाँ पर हमारा टेन इंच ऊपर टॉप पार्ट में जाएगा और फ्रेंड ट्वेंटी वन इंचज़ यहाँ पर जो है हमारा नीचे की लेंथ आएगी बॉटम पार्ट की और वन इंच मार्जिन के लिए। तो फ्रेंड, हमने मार्जिन भी इसी में ऐड कर लिया है। तो टोटल हमारा ट्वेंटी टू इंचज़ का ये नीचे वाला बॉटम पार्ट है। तो मार्किंग हमारी हो चुकी है फ्रेंड। अब हम इसकी कटिंग करते हैं। तो देखिए, हमने यहाँ पर जो है अपने बॉटम पार्ट के लिए कट कर लिया है और अभी हमारा ऊपर का बचा हुआ फैब्रिक है, तो ये हमारा बॉटम पार्ट हो चुका है और ऊपर का जो फैब्रिक है फ्रेंड, अब हम इसमें से अपने टॉप पार्ट की कटिंग करेंगे। तो टॉप पार्ट की कटिंग के लिए हमने टेन इंचेस जो है फ्रेंड हमें तैयार लेंथ रखनी है टॉप अपने टॉप पार्ट की, और ये हमारा लाइनिंग वाला फैब्रिक है। तो लाइनिंग वाले फैब्रिक के लिए फ्रेंड हमने इलेवन इंचेस पर देखिए यहाँ पर हमने इलेवन इंचेस कट कर लिया है और फाइव इंचेस पर फ्रेंड हम शोल्डर मार्क करेंगे और आर्म होल भी फ्रेंड हम फाइव इंचेस पर ही मार्क करेंगे। तो देखिए यहाँ पर जो है इन दोनों मार्कों को मिलाते हुए हम एक बॉक्स बनाएंगे। और फ्रेंड यहाँ पर हमारा चेस्ट का मेज़रमेंट ट्वेंटी इंचेस है, तो ट्वेंटी को हम फोर से डिवाइड करेंगे तो फाइव और टू इंच मार्जिन के लिए तो हम सेवन इंचेस पर मार्क करेंगे। और फ्रेंड एटीन इंचेस हमारा यहाँ पर बेबी की वेस्ट का मार्क है, तो फ्रेंड इसके लिए जो है हम यहाँ पर टू इंच एक्स्ट्रा लेते हुए फोर पॉइंट फाइव से हम सिक्स पॉइंट फाइव लेंगे और मार्क मार्कों को सीधा कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड हमने यहाँ पर अपने मार्कों को सीधा कर लिया है और उसके बाद हम इसमें आर्म होल की शेप ड्रॉ करेंगे। तो देखिए आर्म होल की शेप हमने ड्रॉ कर दी है और उसके बाद हम हाफ इंच पर मार्क करेंगे, जो हम हाफ इंच के शोल्डर डाउन करेंगे, जिस तरीके से हम बाकी फ्रॉक वगैरह में करते हैं इसी तरीके से हम यहाँ पर भी शोल्डर डाउन कर लेंगे। और अब हम इसमें अपने फ्रंट आर्म होल की शेप ड्रॉ करेंगे। तो देखिए यहाँ पर जो है हमने फ्रंट आर्म होल की शेप ड्रॉ भी कर दी है और अब फ्रंट हम इसकी कटिंग करते हैं। और हम यहाँ पर फ्रेंड आपको मार्जिन के लिए भी निशान लगा कर दिखाएंगे ताकि आप कंफ्यूज ना हो। तो देखिए मार्जिन के लिए भी हमने निशान लगा दिया है और अब हम इसकी कटिंग कर रहे हैं। तो फ्रेंड प्लीज़ अगर हम अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि हमारे आने वाले लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे और हम आपके लिए इसी तरह की प्यारी प्यारी वीडियोस लेकर आते रहेंगे। अगर वीडियो में कुछ भी समझ में ना आए तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप हमसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड हमने फ्रंट और बैक दोनों ही टॉप पार्ट की कटिंग कर ली है और अब हम इन दोनों को कुछ इस तरीके से अपने मेन फैब्रिक पर रखते हुए कट कर लेंगे। तो देखिए ये हमारे दोनों ही फ्रंट और बैक के टॉप पार्ट कट हो चुके हैं। अब फ्रेंड ये देखिए ये हमारा जो फैब्रिक है ये हमने अपने बॉटम पार्ट के लिए लिया था। अब हम बॉटम पार्ट की पहले विड्थ नापते हैं। यहाँ पर जो हमने इसको फोर फोल्ड में रखा हुआ है तो ये हमारे पास ट्वेंटी इंचेस है। और फ्रेंड लाइनिंग फैब्रिक भी देखिए हमारे पास यहाँ पर कितना बचा हुआ है। अब हम अपना उसका मेज़रमेंट देखते हैं। तो देखिए फ्रेंड, यहाँ पर हम अपने जो हमारा लाइनिंग फैब्रिक है उसको कुछ इस तरीके से डबल फोल्ड में रखेंगे और डबल फोल्ड में रखने के बाद यहाँ पर देखिए हमारी इसकी विड्थ जो है ये भी 22 इंचेस है। नीचे से फोल्ड करने के बाद दोनों ही हमारे इक्वल आ जाएंगे। तो अब हम इसको कुछ इस तरीके से रख लेंगे और इसको भी फ्रेंड हम 22 इंचेस का मार्क करते हुए, अगर आपको आप, आप फुल फ्लेयर देना चाहते हैं लाइनिंग का भी तो इसका यूज़ कर सकते हैं, वरना तो हम इसको हाफ में भी कर सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड, अब हम इसकी stitching स्टार्ट करेंगे। तो stitching के लिए पहले हम अपने नेक की कटिंग करेंगे। 2.5 इंचेस पर हम अपने नेक के लिए मार्क करेंगे और नेक डीपनेस हम 3 इंचेस पर मार्क करेंगे। दोनों ही मार्कों को मिलाते हुए यहाँ पर जो है हम एक बॉक्स बनाकर रेडी कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड, यहाँ पर जो है हमने बॉक्स बनाकर रेडी कर लिया है और अब हम इसे गोल नेक की शेप देंगे। तो देखिए गोलाई में हमने शेप दे दी है और अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड, यहाँ पर जो है हमने अपने लाइनिंग फैब्रिक पर कटिंग की है, क्योंकि फ्रेंड ये हमारा ऑर्गेन्जा का फैब्रिक है, बहुत ही ज़्यादा फिसलता है, तो इसलिए हमने पहले लाइनिंग फैब्रिक के ऊपर कटिंग की है और अब हम इसको अपने ऑर्गेन्जा फैब्रिक के ऊपर रखते हुए यहाँ पर इसी के मार्क के साथ हम यहाँ पर जो है इसमें कटिंग कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड, अब हम अपने मेन फैब्रिक की भी कटिंग कर लेंगे। तो देखिए ये हमारी कटिंग हो चुकी है। अब इसी तरीके से हम अपने बैक पार्ट पे भी कटिंग करेंगे। तो देखिए बैक पार्ट पर भी फ्रेंड हम इसी तरह की मार्किंग करेंगे। तो देखिए जैसे हमने पहले 2.5 इंचेस पर मार्क किया था, इसी तरीके से फ्रेंड आप चाहे तो बैक नेक थोड़ा छोटा बनाएं, क्योंकि बच्चों को जो है थोड़ा सा इधर उधर फिसलने में बच्चों को कंफर्टेबल कपड़े चाहिए होते हैं, इसीलिए हम यहाँ पर जो है बैक नेक की डीपनेस फ्रेंड 2 इंचेस रखेंगे। और अब इसको भी हम एक चकोर बॉक्स बनाते हुए गोल शेप देंगे और इसकी भी फ्रेंड हम कटिंग कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड, यहाँ पर भी हमारे बैक नेक की कटिंग हो चुकी है, फ्रंट और बैक दोनों ही। यहाँ पर इस तरीके से स्टिच करते हुए ना दूसरी साइड को पलट के एक टॉप स्टिच हम इस पर लगाएंगे। तो देखिए फ्रेंड, यहाँ पर हमने इस तरीके से दोनों ही पार्ट को स्टिच कर दिया है और अब हम इसके शोल्डर जॉइंट कर देंगे। तो हम फ्रेंड इसकी शोल्डर जॉइंट करेंगे और नीचे की साइड भी हम फ्रेंड ये हमारा जो फैब्रिक है इसकी हम बॉक्सेस वाली प्लेटें डालेंगे। फ्रेंड बॉक्स प्लेटें हम आपको पहले भी अपने वीडियो में बनाना बता चुके हैं कि किस तरीके से डालते हैं। अगर आपको नहीं आती है तो फ्रेंड प्लीज़ आप हमारे चैनल पर विज़िट करके जाकर जो है देख सकते हैं, उसमें हम आपको बॉक्सेस प्लेटें किस तरीके से बनाते हैं वो हम आपको बता देंगे।
आप देख सकते हैं। और फ्रेंड इसमें भी हम आपको समझाने की कोशिश कर रहे हैं। तो इसी तरीके से फ्रेंड जितना भी हमारा टॉप पार्ट का फैब्रिक है उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पर हम अपने नीचे वाले बॉटम पार्ट के फैब्रिक में इसी तरीके से बॉक्स वाली प्लेटें डालकर रेडी कर लेंगे। तो इसी तरीके से हमने अपने फ्रंट और बैक दोनों ही पार्टों में बॉक्स वाली प्लेटें डालकर रेडी कर ली हैं और अब हम इनको स्टिच करेंगे। तो देखिए अब आपको हम बताते हैं कि किस तरीके से हम इसमें लाइनिंग फैब्रिक की कटिंग करेंगे। तो देखिए लाइनिंग फैब्रिक हमारा यहाँ पर जो है मेन फैब्रिक की विड्थ फिफ्टीन इंचेस है, तो हम कपड़े को कुछ इस तरीके से फोर फोल्ड में रखेंगे और फोर फोल्ड में फ्रेंड हम इसको रखते हुए देखिए इसमें हम अपने मेज़रमेंट करेंगे। तो फ्रेंड ये हमारा फोर फोल्ड है तो इसलिए इसका हाफ जाएगा, तो हम यहाँ पर सेवन पॉइंट फाइव इंचेस पर मार्क कर देंगे। और फ्रेंड सेवन पॉइंट फाइव इंचेस पर मार्क करते हुए उसके बाद हम इसको तिरछे में इस तरीके से एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। तो देखिए लाइन यहाँ पर जो है हमने ड्रॉ कर ली है और अब हम इसकी कटिंग कर देंगे। तो देखिए फ्रेंड यहाँ पर जो है हमारे ये टॉप बॉटम पार्ट के लाइनिंग वाला फैब्रिक है, साइड से जो हमारा ये फोल्ड हुआ हुआ था इसको भी हम कट करके कुछ इस तरीके से अलग कर लेंगे। तो देखिए ये हमारे यहाँ पर जो है हमें डबल फोल्ड में मिल चुका है फैब्रिक और अब हम फ्रेंड इसको यहाँ पर इस तरीके से स्टिच कर देंगे। हमने अपने फैब्रिक को नीचे वाले मेन फैब्रिक के साथ स्टिच कर लिया है और अब हम उसको इस तरीके से स्टिच कर देंगे। तो देखिए यहाँ पर हमने दोनों ही पार्ट को स्टिच कर लिया है और फ्रेंड अब हम इसकी स्लीव्स बनाएंगे। तो हम आपको बताएंगे कि अम्ब्रेला स्लीव्स किस तरीके से बनाते हैं। वही सिंपल जिस तरीके से आप सिंपल स्लीव्स की कटिंग करते हैं उसी तरीके से आपको सिंपल स्लीव्स की कटिंग कर लेनी है और जो फ्रंट वाला पार्ट होता है उसको आपको थोड़ा लूज़ रखना होता है। तो देखिए अब हम यहाँ पर इस तरीके से इसमें स्लीव्स जॉइंट कर देंगे दोनों ही साइडों में। स्लीव्स जॉइंट करने के बाद फ्रेंड हम यहाँ पर एक बेल्ट बनाकर लगाएंगे। तो ये हमारा इसी टाइप का फैब्रिक था जिसमें से हमें कुछ इस तरीके की पट्टी हमने बनाकर रेडी कर ली है 2.5 इंचेस चौड़ी, और यहाँ पर हम इसको इस तरीके से स्टिच कर देंगे। दोनों ही साइडों से स्टिच करने के बाद फ्रेंड यहाँ पर इसको कुछ इस तरीके से लगा देंगे। तो देखिए फ्रेंड यहाँ पर हमने इसको स्टिच कर लिया है और अब हम इसकी साइड की सिलाई लगाएंगे। तो देखिए साइड की सिलाइयों में हमने यहाँ पर लगा कर रेडी कर लिया है। Thanks for watching. फिर।